कि नमस्कार दोस्तों आज मैं लेकर रहे हूं आपके लिए फॉक्स अगैन की कार का फूचर एक्सलिनेशन पार्ट थ्री जैसे कि इसमें आपको मैं दिखाऊंगा कि यहां पर सामने सेंटर लॉकिंग बिटन दिखा रहा हूं वैं यह देखें लॉकिंग के लिए उसके बाद अन्लोकिंग के लिए लिए यह अगर ड्राइबर सब्सक्राइब करें तो ड्राइवर साइट से आप डारेक्ली गेट ओपन कर सकते हैं यह गेट प्लोज नहीं होता है तो इसलिए इस बात का ध्यान रखेएगा और आग बाके की तीन गेट लेते हैं यहां पर फिर मैं आपको भी ओर व्यम आउट साइट रियर में वह सेटिं मैं मूव करूंगा तो यह देखें यह बंद हो गया ग्लास फिर मैं 180 डिग्री इसको मूव कर दोंगा तो यह ओपन हो जाएगा तो इस तरीके से आप जोयस्टिक अजस्ट कर सकते हैं राइट के लिए आपको थोड़ा सा राइट करना पड़ेगा और लेफ्ट के लिए ल यहां पर यह चाइड लॉक दिया हुआ है रियर पावर वेंडो अगर आप लॉक करना चाहें तो यह चाइड लाइक सुच यूज कर सकते हैं आपको पीछे के दोनों पावर वेंडो लॉक हो जाएंगे बच्चे बार बार उसको यूज नहीं कर पाएंगे सरारत करते हैं है जिसे उनका हाथ दब जाने के चांसेड रहते हैं चोट लग जाने की चांसेड गयता है तो यह बटनम लॉक कर दिया ह। तो इससे यह बावर और लेंडो को ऑपण नहीं कर पा रहा है यह देखे बिंडू लॉक है और यहां पर सामने दिया हुआ है है गाड़ी की हेडलाइट ओन करने का स्विच यह जीरू पर है अभी लाइट ओफ है फिर मैं इसको आटो मोट में लगा दोगा तो इसमें रेंज सेंसर और लाइट सेंटर दोनों ही एक्टिवेट हो जाते हैं जैसे ही अंदेरा होगा लाइट्स आट ओरिक ओन हो जाएंगी या किसी टैनल बलगेरा से कुछ रहेंगे तब भी लाइट्स आटमाटिक ओन हो जाएंगी और रेंड डिपंडेंसी के कोडिंग इसका वाइपर ओपर होने लगेगा यहां पर यह एलुमिनेशन लाइट है देन यह हाई बीम लाइट है इसको जब और करेंगे तब ही आप सुच के थो हाई बीम और कर सकते हैं कि देखें मैंने इल्मिनेशन लाइट जला दी है एक पर मैं आपको नस्दीक से दिखा देता हूं यह देखें लाइट है इससे रियर एंफिटी टेल लाइट वह भी ज जाएगी और यहां से आप देखेंगे फोग लाइट और हाई बीम दोनों ही एक्टिवेट हो चुके हैं आप अगर आप जो डिपर यूज करते हैं लेफ्ट हैंट साइट पर दिखा देता हूं एक बार यह देखेगा यहां पर यह दिपर दिया हुआ है अपर दिपर दिय उपर की तरफ इसी लिवर को उपर की तरफ कर देंगे तो राइट हैंड का इंडिकेटर ओपरेट होने लगेगा और इसको नीचे के तरफ कर देंगे तो लेफ्ट हैंड का इंडिकेटर ओपरेट होने लेगा अब यह देखे हाई बीम और लो बीम का फंक्शनी मैं दिखा सब्वाइब कर रहा है लेफ 봤 और इसके बाद ऑपर की तरह घंड कर दिया है तो यह एकटिए कह और यहां पर दिया हुआ है वाइपर ओप्रेटिंग सिस्टम ऊपर की तरफ करेंगे तो वाइपर ओपरेट हो जाएगा खास तोर पर पीछे के लिए कि पीछे करना पड़ेगा आपको इसको देखिए मैंने पुछ कर दिया पीछे की तरफ अब यह पीछे का वाइपर अपनी तरफ पुल करके इसको यह देखें मैंना उसको अपनी तरफ पुल क्या था यहां पर यह रेंस सेंसिंग डिपेंडेंसी का स्विच दिया हुआ है बारिश के मुन्दों का अपको इसको स्पीड को हाई या लो कर सकते हैं एक बात को ध्यान रखिए कि इसमें आटो स इसेंसर हैंतों आटो सैंसर चलाने के लिए आपको इंटर्मीडिडइट्र मोट पर रखना पड़ेगा तो यह मैं द bowlingरी व्यिक और आपड़ मोसते रखिए होता है और ऑर क्यों को थिकत का सामनार नहीं करना पड़ता है यहां पर पर पार से दिखा रोंग हैं यहां पर र कि इससे क्या है कि वाइपर की स्पीड का में जादा रेन डिपिंदिंग की ओर्णिंग होती है इसे साथ में यहां पर पर देखिए प्रैक्ष deedर से कि मैं भी बताया था आपको यहां से माइनस का प्रद यक्री यहां सब्सकों इसको लगाते हैं परिंप्र यूज Şu मैं मैं ड्यूग्रेश को उसकेस में पाडल स्प्टी यूज तो इसवे बढ़ाने मंदिटन के लिए के आपको ये plus का button दबाना होगा और घैर घटाने के लिए माइनस का button दबाना होगा हाला कि automatic driven काड़े में gear ये गाड़ी automatically gear down कर देते हैं बट gear बढ़ाने के लिए आपको आगे लाने के लिए आपको पैडल शीटर का यूज़ करना पड़ेगा अगर आप गिएर के तुरु इसको ん मैन्माट मौट मिलाते हैं तो फिर आपको इननल मौट के तुरू भी आप उसको के तुरू भी प्लास और माइनस कर सकते हैं यह रिबर्स रणी कैम न दिखा रहा था आपको पे दिखें पूस स्टाट्ट बटन ए इसमें अभी मैं और यह ओफ हो गया अगर आप ब्रेक पर पैडल रखकर आटोमेटिक गाड़ी है या क्लच मैनुल ट्रांस्विशन गड़ी है अगर आप क्लच पर रखके या गियर पर रखके गाड़ी का पुछ बटन दबाते हैं तो उसकेस में गाड़ी का स्टार्ट हो जाएगा अगर आप क्लच कर यॉज नहीं करते हैं या आटोमेटिक गेर बोक्स घाड़ी में ब्रेक पर पैडल रखकर गाड़ी को पी स्टाट स्टार्ट नहीं करते हैं तो नॉर्मल इंजिन ओन हो जाता है जिससे के ब्लोवर विजुक सिस्टम इलेक्ट्रोनिक एक्यूपमेंट्स एलुमिनिशन ओन हो जाता है वह आप अपरेट कर सकते हैं इसली लेकिन प्रॉपर अगर गाड़ी आपको स्टार्ट करना हुआ तो क्ल करके दिखांगें देता हूँ कैसे यह ओपनेट होता है आपको एक पोजिशन पर सेट करना इसको बार बार आपको अप एंड डाउन नहीं करना होता है अभी मैंने देखिए पास में अपना हाथ लगा दिया है उंगलिये अगलिये लगा दिये तो यह देखिए एंटीग लाइट जो है एंटी ग्लियर एक्टिवेट हो गया है अभी यह देखे पुरा ब्लाक ग्लास आपको नजर आ रहा होगा मिर यह इसका रिफ्लेक्शन मेरी आखों पर पिछे कोई गाड़ी होगी उसकी हेड्लाइट की काड़ी की लाइट वह मेरी आखों में नहीं बढ़ दे सेंसर में आप सेंसर से इसका अपना हाथ हटा ले रहा हो देखेंगा यह ग्लास जिस कलर का था वैसे ही यह फिर हो जाएगा कि एक बार फिर से मैं करके दिखाता हूं आपको यहां पर मैंने अपना हाथ हटा है जैसे ही ग्लास जो ब्लैक शेड लिये होगे था वह पूरा-पूरा क्लीन हो गया तो यह दिखा रहा दिखा रहा है इस प्रकार आप देख सकते हैं कि आटोडी में आयर में कैसे काम करता है यहां पर यह मैं आपको सन्रूफ का फंक्शन संद्रूफ क्लोज हो जाएगा इनकेस आपको अंदर संद्रूफ को बैटिलेशन अन करना है तो हलका सा पीछे की तरव पूश करेंगे तो इसका पीछे का यहां पर ब्लैक साइट दिया हुआ है यह वेंटिलेशन उन हो जाएगा यह दिखें मैं एक पर प्रेस किया हुए अगर यह ओपन रहे गया तो आपकी गाड़ी में धूल मिट्टी पूरी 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 अंदर आ जाएगी तो मेरा यह सब्सक्राइब को कि जब भी संडूर्प को यूज करें तो सावधानी पूरवक्ष करें और सरी का कोई भी यंग गाड़ी के बाहर न निकालें दोस्तो आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताए हमाने चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक यू